Pragyan IAS के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम भूगोल विषय के अपवाह तंत्र से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे, साथ ही उनके उत्तर को व्याख्या के साथ समझेंगे। चलिए अब प्रश्न को देखते हैं। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, बड़ी नदियों के जल ग्रहण क्षेत्र को जल संभर कहते हैं। दूसरा कथन, छोटी नदियों व नालों द्वारा अपवाहित क्षेत्र को नदी द्रोणी कहते हैं। तीसरा कथन, नदी द्रोणी या जल संभर के एक भाग में परिवर्तन का प्रभाव अन्य भागों या पूर्ण क्षेत्र में देखा जा सकता है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन असत्य हैं? विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और तीन, विकल्प डी केवल तीन। उपर्युक्त प्रश्न का उत्तर विकल्प ए यानी केवल एक और दो कथन असत्य हैं। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। बड़ी नदियों के जल ग्रहण क्षेत्र को नदी द्रोणी, जबकि छोटी नदियों व नालों द्वारा अपवहित क्षेत्र को जल संभर कहा जाता है। नदी द्रोणी का आकार बड़ा होता है, जबकि जल संभर का आकार छोटा होता है। नदी द्रोणी एवं संभर एकता के परिचायक हैं। इनके एक भाग में परिवर्तन का प्रभाव अन्य भागों में पूर्ण क्षेत्र में देखा जा सकता है। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। हिमालयी अपवाह तंत्र में शामिल नदियों के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृतियों का निर्माण किया जाता है? पहला, बी आकार की घाटियाँ, दूसरा, छिपरिकाएं, तीसरा, समतल घाटी, चौथा, गुम्फित वाहिकाएं, पांचवा, डेल्टाई मैदान। चलिए अब कूट को देखते हैं। कूट ए केवल एक, दो, तीन और चार, कूट बी केवल एक, तीन और चार, कूट सी केवल एक, दो, तीन और पाँच, कूट डी उपरोक्त सभी। उपरोक्त प्रश्न का उत्तर कूट डी यानी उपरोक्त सभी सही हैं। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। हिमालयी अपवाह तंत्र में मुख्यतः गंगा, सिंधु व ब्रह्मपुत्र नदी द्रोणियाँ शामिल हैं। ये नदियाँ गहरे महाखंडों से गुजरती हैं जो हिमालय के उत्थान के साथ साथ अपरदन क्रिया द्वारा निर्मित है। महाखंडों के अतिरिक्त ये नदियाँ अपने पर्वतीय मार्ग में बी आकार की घाटियाँ, छिपरिकाएँ व जलप्रपात बनाती हैं। जब ये मैदान में प्रवेश करती हैं तो निक्षेपणात्मक स्थलाकृतियाँ जैसे समतल घाटियाँ, गोखुर, झीलें, बाणकृत मैदान, गुम्फित वाहिकाएं और नदी के मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। आइए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। कोसी नदी के द्वारा बिहार में बाहरी तबाही मचाई जाती है, इसका मुख्य कारण है विकल्प ए, कोसी नदी द्वारा पर्वतों से भारी मात्रा में अवसाद लाकर मैदानी भाग में निक्षेपित करना। विकल्प बी, बिहार के भौगोलिक क्षेत्र में वनों का कम प्रतिशत। विकल्प सी, नदी मार्ग में अत्यधिक बांधों का निर्माण। विकल्प डी, उपरोक्त सभी। उपर्युक्त प्रश्न का उत्तर विकल्प ए सही है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। हिमालयी क्षेत्र की नदियां मैदानी भाग में सर्पाकार मार्ग में बहती हैं और अपना रास्ता बदलती रहती हैं। कोसी नदी, जिसे बिहार का शोक कहा जाता है, वह अपना मार्ग बदलने के लिए कुविख्यात है। यह नदी पर्वतों के ऊपरी क्षेत्र से भारी मात्रा में अवसाद लाकर मैदानी भाग में जमा करती है। इससे नदी का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है व परिणाम स्वरूप नदी अपना मार्ग बदल देती है।
चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। हिमालय पर्वत श्रृंखला की किन दो श्रेणियों के बीच सिंधु नदी अपवाहित होती है? विकल्प ए, पीर पंजाल और जास्कर। विकल्प बी, लद्दाख और जास्कर। विकल्प सी, धौलाधर और पीर पंजाल। विकल्प डी, इनमें से कोई नहीं। उपर्युक्त प्रश्न का उत्तर विकल्प बी यानी लद्दाख और जास्कर से होकर बहती है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। सिंधु नदी का उद्गम तिब्बत क्षेत्र में कैलाश पर्वत श्रेणी में वोखरचू के निकट एक हिमनद से होता है। तिब्बत में इसे सिंगी खम्बान अथवा शेरमुख कहते हैं। लद्दाख में जास्कर श्रेणियों के बीच से यह नदी उत्तर पश्चिमी दिशा में बहते हुए लद्दाख और बाल्टिस्तान से गुजरती है। लद्दाख श्रेणी को काटते हुए नदी जम्मू और कश्मीर में गिलगित के समीप एक दर्शनीय महाखंड का निर्माण करती है। ये अब अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से सिंधु की कौन कौन सी सहायक नदियां सुलेमान श्रेणियों से निकलती हैं? एक गोमल, दो तोची, तीन श्योक, चौथी नुब्रा, पांचवी बिबुआ। आइए कूट को देखते हैं। विकल्प ए केवल एक, दो और तीन, विकल्प बी केवल एक, तीन, चार और पाँच, विकल्प सी केवल एक, दो और पाँच, विकल्प डी केवल दो और पाँच। उपर्युक्त प्रश्न का उत्तर विकल्प सी सही है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। सिंधु नदी की सहायक नदियां जो सुलेमान श्रेणियों से निकलती हैं वो इस प्रकार हैं: खुर्रम, तोची, गोमल, बिबोआ और संगर। ये नदियां सिंधु नदी से दाहिने तट पर मिलती हैं। काबुल भी सिंधु की एक महत्वपूर्ण सहायक नदी है जो सिंधु से दाहिने तट पर मिलती है। सिंधु की बहुत सी सहायक नदियां हिमालय पर्वत से निकलती हैं जो इस प्रकार हैं, जैसे श्योक, गिलगित, जास्कर, हुंजा, नुब्रा, सिगार, गॉस्टिन, वेद्रास। धन्यवाद।